नमस्कार दोस्तों, EXAM मित्र में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आशा करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे RUHS Nursing 2021 के बारे में। इस वीडियो में हम आरक्षण से सीटों का आवंटन किस तरीके से होगा, जिससे कि आप देख सकते हैं अगर आप general, EWS, OBC, SC, ST category से बिलोंग करते हैं तो आप जो कॉलेज चॉइस फिल करना चाहते हैं तो उसमें आप देख सकते हैं कि उसमें कितनी सीट है आपकी कैटेगरी में, तो जिससे कि आप उस कॉलेज को फर्स्ट प्रायोरिटी पर रख सकते हैं। ये वीडियो आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल साबित होगा, क्योंकि काउंसलिंग की प्रक्रिया में आपको केवल एक सीट लेनी होती है, डिमोटिवेट नहीं होना है आपको बिल्कुल भी, क्योंकि आप कमेंट में देखते हैं काफ़ी अभ्यर्थी के नंबर ज़्यादा आ रहे हैं, तो इस वजह से कमेंट देख के बहुत से अभ्यर्थी ऐसे हैं जो डिमोटिवेट होते हैं और उनके मन में यही शंका रहती है कि हमें काउंसलिंग करवानी चाहिए या नहीं करवानी चाहिए। दोस्तों मैंने काउंसलिंग करवानी चाहिए या नहीं करवानी चाहिए, इससे संबंधित में एक वीडियो पहले से ही उपलब्ध करवा रखा है और कट ऑफ से रिलेटेड भी आपको वीडियो उपलब्ध करवा रखा है। तो अगर आपके मन में किसी भी तरह की कोई शंका है तो आप वो पिछले सारे वीडियो देखिए, जिससे कि मन में जो भी डाउट उत्पन्न होते हैं उनका सॉल्यूशन आपको उन वीडियो में ज़रूर आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों मैंने सीट मैट्रिक्स से रिलेटेड एक वीडियो सेपरेट बना दिया है, जिसमें आपको सभी कॉलेजेस में कितनी सीट है उसके बारे में आपको संपूर्ण डिटेल्स में बताया। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे जो सीट मैट्रिक्स बताया था तो उनमें आपको कैटेगरी के हिसाब से सीटों का आवंटन किस तरीके से होगा, तो उसके बारे में हम डिटेल्स में इस वीडियो में बात करेंगे। और दोस्तों वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिए, जिससे कि आपके मन में डाउट और जो भी प्रश्न होते हैं उनका सॉल्यूशन आपको इस वीडियो में आपको पूर्ण रूप से मिल जाएगा। क्योंकि अभ्यर्थी वीडियो कंप्लीट देखते नहीं है, फिर प्रश्न उनके मन में स्वतः ही उठ के आता है कि हम इस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, हमारे इतनी मार्क्स आ रहे हैं, हमें कौन सा कॉलेज मिलेगा। तो दोस्तों सभी वीडियोज़ मैंने उपलब्ध करवा रखे हैं, जो भी आपके प्रश्न हैं उनसे संबंधित। तो अगर आप वो वीडियो ध्यान से देखेंगे तो मैं यही जानता हूँ और मेरा यही अनुभव है कि आपके जो भी प्रश्न मन में उठते हैं उनका सभी का सॉल्यूशन आपको इन वीडियोज़ के माध्यम से पूर्ण रूप से मिल जाएगा। और दोस्तों रही बात काउंसलिंग की, तो काउंसलिंग में आपको केवल एक सीट फिक्स करनी है अपने लिए और उसमें आपको डीमोटिवेट बिल्कुल भी नहीं होना है। आप अपनी एक सीट स्मार्टनेस से ही आपको फिक्स करनी है। अपनी जो कॉलेज है उसको देखिए कि उस कॉलेज पे कितने लोगों का ध्यान है, क्योंकि अधिकतर लोग हैं वो एसएमएस और RUHS के पीछे ही हैं और उनके अलावा जो अन्य कॉलेज है उन पे किसी का ध्यान नहीं जाता है। अब उन कॉलेज में आप ये देखिए कि आप जिस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उनमें कितनी सीट है आपके लिए, कितनी रिजर्व सीट है, जनरल के लिए कितनी है, ओबीसी के लिए कितनी है, ईडब्ल्यूएस की जिस कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं उनसे कितनी सीटें आपके लिए उस कॉलेज में हैं, तो उसको आप फर्स्ट प्रायोरिटी पर रखेंगे दोस्तों, तो आपका मैं निश्चित तौर पे चाहे आपके मार्क्स कम आ रहे हों आपको सीट अलॉटमेंट हो जाएगी। तो डीमोटिवेट बिल्कुल भी मत होइए, बस स्मार्टनेस दिखाइए दोस्तों। जहाँ स्मार्टनेस दिखाते हैं वही लोग दोस्तों सक्सेसफुल भी होते हैं, क्योंकि हार्डवर्क बहुत तरीके से किया जाता है, अलग-अलग तरीके से करते हैं, लेकिन हार्ड वर्क का भी एक तरीका होता है। अगर हार्ड वर्क के साथ साथ में स्मार्टनेस भी दिखा के अगर कुछ किया जाता है तो दोस्तों हंड्रेड परसेंट सफलता ज़रूर मिलती है। तो दोस्तों आप डीमोटिवेट बिल्कुल भी मत होइए, आप काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कीजिए और आपके चाहे मार्क्स कम बन रहे हो लेकिन थोड़ा सा आपको दिमाग लगाना है और अपनी सीट एक फिक्स करनी है। केवल आपको एक सीट फिक्स करनी है और बाकी पे आपको बिल्कुल भी ध्यान नहीं देना है। तो जो आरक्षण से सीटों का आवंटन कैसे होगा उसका मैं डिटेल्स में इस वीडियो में डिस्कस करूँगा, कौन सी कैटेगरी में कितनी परसेंट सीटें हैं, तो उसका डिटेल्स में आपको इस वीडियो के माध्यम से बताया जाएगा। सीट मैट्रिक्स की बात करें दोस्तों तो मैंने इससे पहले आपको वीडियो पहले ही उपलब्ध करवा दिया है, तो सीट मैट्रिक्स के लिए आप वो वीडियो ज़रूर देखिए। तो आइए दोस्तों मैं आपको आरक्षण से सीटों का आवंटन कैसे होगा उसकी डिटेल्स में बताता हूँ। तो दोस्तों यहाँ आरक्षण नियम एवं अन्य महत्वपूर्ण बिंदु दिए गए हैं, इसमें मैं आपको डिटेल्स में एक्सप्लेन करके सारी चीज़ें समझाऊंगा, तो आप वीडियो पे शुरू से अंत तक ज़रूर बने रहिए। तो इसमें जो दिया गया है दोस्तों, बीएससी नर्सिंग अध्ययन का कोर्स महिला व पुरुष दोनों अभ्यर्थियों के लिए है। सभी श्रेणी में महिला अभ्यर्थियों की संख्या 50% से कम नहीं होगी। तो ये बात तो आप बिल्कुल दिमाग में रख लीजिए कि जिस कॉलेज में मान लीजिए 100 सीट है तो वहाँ पे 50 सीटें तो महिलाओं के लिए पहले से ही रिजर्व है। तो रिजर्वेशन का फर्स्ट नियम यही कहता है कि पुरुषों के लिए 50% है और महिलाओं के लिए 50% सीटें हर कॉलेज में रिजर्व है, चाहे वहाँ 50 सीट हो, चाहे 60 सीट हो, चाहे 100 सीट हो, उनमें से 50% महिलाओं के लिए पहले से ही रिजर्व है। तो इस वजह से भी जो महिला अभ्यर्थी हैं वो बीएससी नर्सिंग के लिए कम ही इंटरेस्टेड रहती है। तो एक वजह देखा जाए तो महिला अभ्यर्थियों की जो कट ऑफ है वो पुरुषों की अपेक्षा कम ही रहती है। तो 50-50 सीटें तो ये मान के चलिए 50% सीटों का आवंटन तो ये यहीं पे हो गया। आरक्षण का पहला नियम तो यहाँ पे है। अब जो सेकंड नियम है दोस्तों वो देखते हैं कि आरक्षण सभी राजकीय नर्सिंग महाविद्यालयों, स्ववित्त पोषित महाविद्यालयों सहित पीपीपी मोड महाविद्यालय और निजी नर्सिंग महाविद्यालयों में लागू है। सीटों का आरक्षण राज्य सरकार के वैधानिक प्रावधानों के अनुसार होगा। तो दोस्तों जो गवर्नमेंट कॉलेज है उनके लिए ट्रिपल पी मोड पे जो कॉलेज चलाए जा रहे हैं, ट्रिपल पी मोड का हो गया कि पब्लिक, प्राइवेट और पार्टनरशिप के आधार पे। ये मान लीजिए कि जो लैंड है, ज़मीन है, वो मालिक की है, जो बिल्डिंग बना रखी है वो भी मालिक ने बना रखी है, कॉलेज मालिक चला रहे हैं, लेकिन उनके अलावा जो पैसा वगैरह जो फंड है और जो मैनेजमेंट स्टाफ है वो गवर्नमेंट की तरफ से उपलब्ध करवाया जाता है। तो इनमें यह भी हो सकता है कि जो मैनेजमेंट या स्टाफ है वो प्राइवेट की तरफ से, लैंड वगैरह है वो गवर्नमेंट की तरफ से, तो ये ट्रिपल पी मोड होता है। तो इसको पब्लिक, प्राइवेट और पार्टनरशिप नाम दिया जाता है। तो इस आधार पर भी कॉलेजेस संचालित की जाती है। और एक होती है कंप्लीट ही प्राइवेट कॉलेज, उनका सारा मालिकाना हक सब कुछ है वो जो ओनर होता है उसी के हाथ में होता है। तो ये हो गई दोस्तों, सभी में होगा। सीटों का आरक्षण राज्य सरकार के वैधानिक प्रावधानों के अनुसार होगा। तो वैधानिक प्रावधान अनुसार दोस्तों यही है कि 50% सीटें महिलाओं के लिए, 50% जो पुरुष अभ्यर्थियों के लिए होगा। अब इनमें जो पहला पॉइंट दिया गया दोस्तों, कुल सीटों का 15% राजस्थान सहित संपूर्ण भारत के अभ्यर्थियों द्वारा भरा जाएगा।
तो दोस्तों पंद्रह प्रतिशत पिचासी प्रतिशत केवल राजस्थान के अभ्यर्थियों के लिए और पंद्रह प्रतिशत अगर राजस्थान के बाहर के अभ्यर्थी हैं, अगर वो अप्लाई करते हैं तो उनके लिए रिजर्व है। वो अगर किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, इन पंद्रह प्रतिशत की सोलह प्रतिशत, बारह प्रतिशत, इक्कीस प्रतिशत, पाँच प्रतिशत एवं दस प्रतिशत क्रमशः S C, S T, O B C, अति पिछड़ा वर्ग, एम बी सी और ई डब्ल्यू एस के लिए आरक्षित रहेगी। तो अगर अदर स्टेट के अभ्यर्थी हैं, अगर वो किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो उनको जनरल में काउंट नहीं किया जाएगा। वो जिस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो उनके लिए इनमें सीट रिजर्वेशन रखा गया है। क्योंकि दोस्तों कई अभ्यर्थी हैं जो मेरे से मैसेज भी किया था, उन्होंने इंस्टा भी पूछा था कि सर हम दूसरे स्टेट से बिलोंग करते हैं, क्या हमें रिजर्वेशन का फ़ायदा मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो दोस्तों आपको यहाँ पे ये रिजर्वेशन का बिल्कुल एक क्लियर पॉइंट दिया गया है कि अगर आप अदर स्टेट से हो तो आपके लिए पंद्रह प्रतिशत रिजर्व है पहले से ही। इन पंद्रह प्रतिशत में भी अगर आप दूसरे सब कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो यहाँ से आप अपना जो जिस कॉलेज में है तो उसका आप अपना प्रतिशत निकाल सकते हैं कि कौन सी कॉलेज से आपके लिए कितनी सीट रिजर्व है। तो ये हो गया दोस्तों जो अदर स्टेट्स हैं उनके लिए। और प्रत्येक श्रेणी में महिला अभ्यर्थियों का कुल सीटों के पचास प्रतिशत से कम नहीं रहेगा। तो दोस्तों पचास प्रतिशत तो महिला अभ्यर्थियों के लिए चाहे किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो उनके लिए तो रिजर्व है ही है, चाहे किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो। प्रत्येक श्रेणी में महिला अभ्यर्थियों का कुल प्रतिशत सीटों का पचास प्रतिशत कम नहीं रहेगा। एस टी बारह प्रतिशत सीटों में से पैंतालीस प्रतिशत सीटें S T schedule tribal area के अभ्यर्थियों के लिए आरक्षित होगा। अब एस टी की बात करें दोस्तों, अन्य स्टेट से बिलोंग करते हैं लेकिन एस टी अभ्यर्थी हैं और एस टी में भी एस टी है सब कैटेगरी में भी एक अदर सब कैटेगरी है तो उनके लिए भी पैंतालीस प्रतिशत रिजर्व रखा गया है। अदर स्टेट के लिए है ये दोस्तों, अदर स्टेट वालों के लिए दोस्तों। तो ये कन्फ्यूज़न है कि कोई अदर स्टेट से बिलोंग करता है, क्योंकि कई बहुत सी जो अभ्यर्थी उनके मन में ये रहता है कि हम तो जनरल से ही बिलोंग करेंगे, तो दोस्तों जनरल से नहीं, उनको ये आरक्षण का फ़ायदा यहाँ पे दिया गया है। तो ये क्लियरली आप देख सकते हैं। और ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन ये दोस्तों मैं वही बता रहा हूँ आपको। जो नेक्स्ट है दोस्तों वो देखते हैं, जो शेष 85% सीटों की 16 प्रतिशत, बारह प्रतिशत, इक्कीस प्रतिशत, पाँच प्रतिशत एवं दस प्रतिशत सीटें राजस्थान राज्य के अध्यक्षीय आदेश या अधिसूचना अनुसार क्रमशः जन्म से S C, S T, O B C, जो एन सी एल है, नॉन क्रीमिलियर है, अति पिछड़ा वर्ग, नॉन क्रीमिलियर एवं आर्थिक रूप से कमजोर ई डब्ल्यू एस के लिए आरक्षित होगी। पंद्रह प्रतिशत यहाँ हो गई दोस्तों, और 85% जो राजस्थान के अभ्यर्थियों के लिए। अगर इन पंद्रह प्रतिशत में अगर अदर स्टेट के अभ्यर्थी नहीं मिलते हैं तो दोस्तों इनको राजस्थान के अभ्यर्थियों से भी भरा जाएगा। यहाँ पे बिल्कुल क्लियरली मेंशन किया गया राजस्थान सहित संपूर्ण। अब इनके अलावा जो 85% जो सीटें हैं वो केवल राजस्थान के अभ्यर्थियों के लिए, इनको भी डिवाइड करके 16, 12, 21, 5 एवं 10 प्रतिशत सीटों में डिवाइड किया गया है।
एस सी एस टी, यहाँ पे आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। स्क्रीनशॉट लेके इनका आप देख सकते हैं आप कौन सी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। अगर किसी कॉलेज में हंड्रेड सीट है और हंड्रेड सीट को किस तरीके से डिवाइड करके दोस्तों आपकी कितनी सीटें निकलती हैं, तो उस कॉलेज को आप फर्स्ट प्रायोरिटी पे काउंसलिंग में रख सकते हैं। एस टी ए का भी दोस्तों सेम ही है, जैसे अदर स्टेट वालों को बताया था कि बारह प्रतिशत एस टी के लिए है और उन बारह प्रतिशत में पैंतालीस प्रतिशत सीटें हैं जो शेड्यूल्ड ट्राइब एरिया के लिए है। एक अभ्यर्थी है दोस्तों, वो बार बार सेम यही कमेंट कर रहा है कि एस टी ए से बिलोंग करते हैं, हमारे इतने मार्क्स बन रहे हैं तो हमें कौन सा कॉलेज मिलेगा। तो दोस्तों कॉलेज चॉइस आप पे डिपेंड करता है कि आप कौन सी कॉलेज फील करते हैं और आपको उसमें से केवल एक सीट लेनी है, आपको ज़्यादा सीटों पे ध्यान भी नहीं देना। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अगर आप किसी हंड्रेड कॉलेज वाली सीट को बढ़ते हैं तो उसमें से केवल आप अपने आरक्षण के बेसिस पे भी आप अपना आकलन करके उसको फिल कर सकते हैं। तो दोस्तों ये पंद्रह प्रतिशत और जो एटी फाइव परसेंट है उनका मैंने आपको यहाँ पे डिटेल में बताया। किसी आरक्षित श्रेणी में महिला अभ्यर्थियों की उपलब्ध न होने पर रिक्त सीटें उसी आरक्षित श्रेणी के पुरुष अभ्यर्थी द्वारा भरी जाएगी। किसी आरक्षित श्रेणी में महिला व पुरुष दोनों अभ्यर्थी उपलब्ध न होने पर रिक्त सीटों के लिए खुली श्रेणी में स्वतः स्थानांतरित हो जाएगी। तो दोस्तों ये मान लीजिए कि अगर आप ओबीसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं और गर्ल्स के लिए पचास प्रतिशत सीटें हैं, तो अगर वहाँ पे पचास प्रतिशत सीटों में गर्ल्स उपलब्ध नहीं हो पाती है किसी कॉलेज में, तो उन सीटों को पुरुष अभ्यर्थियों द्वारा भरा जाएगा। अगर दोनों ही उपलब्ध नहीं हो पाती है तो फिर उनको जो जनरल कैटेगरी सामान्य श्रेणी में उनको स्वतः ही स्थानांतरित कर दिया जाएगा। ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट चीज़ है दोस्तों। जो नेक्स्ट है दोस्तों, प्रत्येक श्रेणी में पाँच प्रतिशत यथा सोलह प्रतिशत एस सी, बारह प्रतिशत एस टी, इक्कीस प्रतिशत ओ बी सी और पाँच प्रतिशत एम बी सी, दस प्रतिशत ई डब्ल्यू एस और शेष अनारक्षित श्रेणी की सीटें क्षैतिज रूप से योग्यता से प्राथमिकता पर बेंचमार्क विकलांगता वाले उम्मीदवारों के लिए विकलांग व्यक्ति अधिकार अधिनियम दो हज़ार सोलह के प्रावधान के अनुसार आरक्षित की जाएगी। तो यहाँ पे ये जो फिजिकल हैंडीकेप अभ्यर्थी हैं तो उनके लिए भी पाँच प्रतिशत सीटों का प्रत्येक श्रेणी में से प्रत्येक श्रेणी में से पाँच प्रतिशत जो सीटें हैं वो फिजिकल फिजिकल हैंडीकेप अभ्यर्थियों के लिए भी यहाँ पे आरक्षित की गई है। अगर वो उपलब्ध नहीं होते हैं तो उस कैटेगरी के अन्य अभ्यर्थियों के लिए वो स्वतंत्र स्थानांतरित हो जाएगी। तो ये आरक्षण दिया गया है, आप अपनी जो सीट का है वो निर्धारित कर सकते हैं कि कौन सी कॉलेज से कितनी सीटें हैं और हमें कौन सा कॉलेज फील करना है जहाँ पे अधिक सीटें हों। तो दोस्तों यहाँ पे मार्क्स तो फैक्टर रखते ही हैं, उनके अलावा जो आपके आरक्षण से संबंधित जो सीटें हैं ये भी आपके लिए बहुत बड़ा फैक्टर है, जिससे कि आपको केवल एक सीट लेनी होती है। जो नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों उस पर बात करते हैं। बीएससी नर्सिंग पाठ्यक्रम में प्रवेश के लिए राजस्थान सरकार के आदेशानुसार की जाएगी। इसके अलावा कुछ भी अगर कहीं से भी मैंने ये सुना है कि दोस्तों कई अभ्यर्थी बोल रहे हैं कि काउंसलिंग स्टार्ट हो गई है, कोई ऑनलाइन लिंक सेंड करे तो किसी भी तरह की जो अफवाहें फैल रही हैं उन पर ध्यान ना दे। जैसे ही काउंसलिंग स्टार्ट होगी तो उसके बारे में हमारे चैनल के माध्यम से आपको सूचना प्राप्त हो जाएगी। तो आप जो भी अफवाहें फैल रही है तो उन पर ध्यान ना दें। आरक्षण का लाभ लेने के लिए इच्छुक अभ्यर्थी को आवंटित कॉलेज में रिपोर्ट करते समय सत्यापन हेतु सक्षम अधिकारी द्वारा जाति प्रमाण पत्र S C, S T, non creamy layer O B C, non creamy layer M B C, आर्थिक रूप से कमजोर ई डब्ल्यू एस अतिरिक्त श्रेणी प्रमाण पत्र जो फिजिकली हैंडीकेप हैं, ये दस्तावेज आपको वहाँ पे जमा करवाने होंगे। तो ये दोस्तों आपको जाति प्रमाण पत्र तो बिल्कुल वहाँ पे अत्यावश्यक है, क्योंकि इसी के आधार पे ही आपको जो सीट है वो आपको अलॉट होगी। तो दोस्तों ये मैंने आपको डिटेल्स में जो सीटों का आरक्षण है, आरक्षण के आधार पे आपको सीट आवंटन कैसे करना है, ये मैंने आपको डिटेल्स में बताया है। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है दोस्तों तो आप लाइक कीजिए, और अगर किसी भी तरह कोई डाउट रहता है तो मैं आपको उससे रिलेटेड वीडियो आपको डिटेल्स में मैं प्रोवाइड करवा दूंगा। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ में शेयर ज़रूर कीजिए दोस्तों। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।